नमस्कार, मैं Samwaad India न्यूज़ चैनल से आज हम आए हैं विधानसभा Karol Bagh क्षेत्र में, यहाँ के एमएलए से खास बातचीत करने। सर, आपका नाम?
नाम हमारा विशेष है, Vishesh Ravi, और यहाँ Karol Bagh में एमएलए हैं, विधायक हैं। पहली बार 2013 में, फिर 15 में और अभी 2020 में Karol Bagh की जनता ने हमें अपना वोट के आशीर्वाद से विधायक बनाया।
सर, आप जब से विधायक बने या आपकी जब से पार्टी आई है तब से आपके सामने क्या-क्या चैलेंजिंग चैलेंजेस आए हैं और क्या किस तरीके से आपने सॉल्व किया उसको?
अब बहुत सारी चुनौतियाँ रही हैं और Karol Bagh जो है वो ऊपर से देखने में तो लगता है कि काफ़ी अर्बन है, काफ़ी चीज़ें यहाँ पर सुविधाएँ के लिहाज से सब ठीक ठाक है, लेकिन जब हमने विधायक के तौर पे काम करना शुरू किया तो उस समय पता लगा कि बहुत सारी जो बेसिक सुविधाएँ हैं वो भी जो है अभी Karol Bagh में ठीक से नहीं है। हमने जो अभी तक जो काम किए हैं, वैसे तो काम तो बहुत सारे क्षेत्र में किया है, लेकिन जो एक क्षेत्र जो सबसे अच्छा जिसमें रिज़ल्ट हुआ है, जहाँ सबसे ज़्यादा दिक्कत भी थी, वो पानी का है। पानी को लेके हमने काफ़ी मेहनत की है, काफ़ी काम किया है। जब हमने 2013 में विधायक के तौर पे काम करना शुरू किया था तो लगभग हर इलाके में पानी की दिक्कत थी पूरे क्षेत्र में। तो एक ये बड़ा काम हुआ है और इसके अलावा और बहुत सारे काम हुए हैं।
सर, mcd के अभी रिसेंटली चुनाव हुए हैं, बहुत भारी बहुमत से आप लोग जीते हैं, तो आगे जाके जो काउंसलर्स के साथ आपका काम रहेगा वो किस तरीके से रहेगा?
देखिए, जो नगर निगम से लोग बहुत परेशान थे, इसीलिए उन्होंने दिल्ली में mcd के अंदर भी हमारी सरकार को, केजरीवाल जी को मौका दिया है। और अब जो नगर निगम के सारे काम हैं, चाहे वो साफ़ सफाई को लेके हैं, चाहे वो सड़कों की देखभाल को लेके हैं, चाहे वो अन्य कोई और काम है, तो उन सारे काम कामों को लेकर जो हमारे पार्षद हैं, जैसे हमारे यहाँ पर तीन वार्ड हैं, तो तीन में से हमने दो सीट जीती हैं, तो उन दोनों सीटों पे हम एक अच्छा तालमेल बनाकर लोगों की जितनी भी समस्याएं हैं नगर निगम की भी, उन सबको भी हम हल करेंगे। और एक वार्ड जहाँ पर हमारे कैंडिडेट नहीं जीते हैं, वहाँ भी हम चाहे जो भारतीय जनता पार्टी के जो जीते हैं वहाँ पर उनसे तालमेल बनाकर या फिर अधिकारियों से बात करके पब्लिक की जो भी समस्या हैं उनका हम हल करेंगे।
सर, अभी तक हमने देखा, हमने सर्वे जैसे किया है, जनता के तीन मुद्दे तकरीबन रहे हैं। एक तो पेंशन रही है सबसे बड़ी, जो औरतों की मुद्दा कि पेंशन उनको टाइम पे नहीं मिल रही। आगे जाके जो कूड़े को लेके, गंदगी को लेके जो भी रहा है, तो उसको किस तरीके से आगे आप वर्क करेंगे?
देखिए, जो दिल्ली सरकार के अधीन आने वाली पेंशन है वो तो सब पेंशन आ रही हैं, हाँ, लेकिन जो ओल्ड एज पेंशन है वो <clears throat> कुछ समय से रुकी हुई है, तो वो हमें उम्मीद है कि आने वाले छः महीने में चालू हो जाएगी। और जहाँ तक बात रही साफ़ सफाई को लेके, तो उसको लेके हमने काम शुरू कर दिया ऑलरेडी। हमारे जो पार्षद हैं वो गली गली घूम के जो हैं लोगों से मिल रहे हैं और जहाँ भी कूड़े से संबंधित दिक्कतें हैं उन सारी दिक्कतों का जो है वो निपटारा कर रहे हैं, उनका निवारण कर रहे हैं।
और साढ़े सात सालों में आपने क्या-क्या दिल्ली के लिए किया है?
दिल्ली को लेके तो सरकार ने हमारे बहुत सारे काम किए हैं, उसकी लिस्ट तो बहुत बड़ी है। चाहे वो पानी को ठीक करना है या बिजली माफ़ करना है, पानी माफ़ करना है, स्कूलों को बहुत अच्छा करना है, चाहे अस्पतालों को ठीक करना है, वृद्धा पेंशन जो पहले डेढ़ हज़ार थी उसको ढाई हज़ार रुपये करना है, चाहे महिलाओं के लिए बसों में किराया माफ़ करना है, चाहे जो तीर्थ यात्रा योजना है उसको शुरू करना है। ऐसी अनेकों योजनाएं हैं जिससे दिल्ली के लोगों का दिल्ली की सरकार सेवा कर रही है और इसीलिए दिल्ली के लोग हमारी पार्टी को पसंद भी करते हैं। इसके अलावा विधायक के तौर पे भी हम पूरा प्रयास करते हैं। जैसा आपने खुद ही बताया कि अभी आप आए थे तो लोग यहाँ बैठे हुए थे, तो हर रोज़ हम नियमित रूप से अपने कार्यालय में बैठते हैं और जो लोग यहाँ पर हमारे से मिलने आते हैं उनसे मिलते हैं और जिस भी सब विभाग से संबंधित उनकी शिकायतें होती हैं उस विभाग को बात करके, चिट्ठी पत्री करके या वहाँ जाकर उनकी समस्याओं का निपटारा करते हैं। और ये जो चीज़ हो रही है, जो विधायक उपलब्ध हैं पब्लिक के लिए मिलने के लिए, जैसे हम सुबह से बैठे हुए थे, अभी दो बज गए हैं आपके सामने, तो यही सबसे बड़ा बदलाव जो है Aam Aadmi Party के आने के बाद से हुआ है। पहले विधायक को जो है वो पब्लिक से मिलना जो है एक बहुत बड़ी चीज़ थी। अगर किसी को मिलना है विधायक से तो वो किसी को उनके चेले चपाटे को पकड़ना पड़ता था, वो अप्रोच लगाते थे, उनकी मेहरबानी होती थी तो विधायक से मिलते थे लोग। अभी लेकिन ऐसा नहीं है, आपने देखा है कि दरवाज़ा खुला हुआ है, जिसकी भी जो समस्या है वो सीधा आता है और हमारे से मुलाकात करता है।
सर, जो 2024 में आने वाले चुनाव है उसको लेके आपका क्या एजेंडा है?
एजेंडा यही है कि दिल्ली सरकार को जब लोगों ने जिताया तो जो जो काम हमें सौंपे दिल्ली सरकार के तौर पे, चाहे वो शिक्षा है, स्वास्थ्य है, बिजली है, पानी है, तो हमने उसको उस पर काम किया और उसको ठीक किया। अब दिल्ली में लोगों ने नगर निगम हमें सौंपा है तो नगर निगम पे हमने काम कर दी, करना शुरू कर दिया है और हमें विश्वास है कि हमारे काम से पब्लिक खुश होगी। तो जब लोकसभा चुनाव आएगा तो हम पब्लिक से यही कहेंगे कि दिल्ली सरकार के काम भी हमने जो आपने सौंपे वो ठीक किए, नगर निगम के काम भी आपने सौंपे उनको भी हमने ठीक किया है। अब जो एक सांसद के काम होते हैं वो अगर आप जिम्मा हमारे को दोगे तो वो भी हम बखूबी निभाएंगे। दिल्ली के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर है, पुलिस है, उसकी समस्याएं हैं, जो महिलाओं को जो है अनसेफ जो है वातावरण है उससे मुक्ति दिलाएंगे। और हर वो काम जो एक सांसद का होता है, चाहे पुलिस लॉ एंड ऑर्डर है, चाहे वो डीडीए है, चाहे वो अन्य कोई विभाग जो आ, आ, पार्लियामेंट के अंदर या सांसद के अंदर आता है, उन सारे कामों को हम करेंगे और सांसद जो हमारे बन के आएंगे वो भी हमारी तरह दिल्ली के लोगों की सेवा करेंगे।
सर, जनता के लिए आपका कोई मैसेज?
मैसेज यही है कि उनको हम धन्यवाद करना चाहेंगे कि उन्होंने मुझे भी और हमारी सरकार को भी खूब आशीर्वाद दिया है, खूब प्यार दिया है। और हम लगातार अपने काम से ये कोशिश कर रहे हैं कि जो उन्होंने हमें आशीर्वाद और प्यार दिया है उस पर हम खरे उतरें। हम अपने काम से ही उनको ये कहना चाहते हैं कि हम जब भी आप मौका जो आपने दिया है, जब भी आगे आप मौका देंगे, जिस भी क्षेत्र में आप मौका देंगे, हम आपकी सेवा करेंगे, आपको कभी निराश नहीं करेंगे।
धन्यवाद सर अपना कीमती समय देने के लिए।
बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आपका भी।